प्रधान मंत्री नरेंद मोधी अपने दो दिवस्य चीन यात्रा खत्म करके भारत के लिए रवाना हो गए हैं आपको बता दे कि 27 अप्रैल को और अप्चारिक बैठक में हिस्सा लेने के लिए पियम मोधी चीन पहुंचे थे इन दो दिनों में पियम मोधी और चीन के राष्ट पती शीर जिनपिंग के बीच कई दौर की मुलाकात हुई मोधी और जिनपिंग की इस मुलाकात पर ना सिर्फ भारत और चीन बलकी पूरी दुनिया की निगाएं टिकी रही इस मुलाकात की एक खास बजा ये भी थी कि पिछले साल 72 दिनों तक चले डौकलाम गती रोध के बाद पहली बार दोनों नेताओं की मुलाकात हुई यानि इस यात्रा के दौरान ना तो किसी समझोते पर हस्ताक्षर हुए ना ही कोई संयुक्त बयान जारी किया गया